रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा, और थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। आज की क्लास में हम आपको दिखाएंगे ऐसी खतरनाक संख्याएं जो बिल्कुल भी काबू में नहीं आती, कंट्रोल में, उनका वर्गमूल करना। मतलब ये समझिए कि जैसे सीधी सादी संख्याएं हैं जो एकदम भोली भाली है ना, जैसे ये संख्या बहुत ही छोटी सी है, नन्ही सी प्यारी सी, मान लो कि 121, ये भी काफ़ी बड़ी हो गई ना, इसको मान लीजिए 81। तो इसका वर्गमूल करना बहुत ही आसान होता है, है ना। आप कर लेंगे, सभी कर लेंगे, इतना तो आप जानते ही हैं। 16 इसका भी कर लेंगे, इसका भी कर लेंगे, इसका क्या होता है 5, 4 और 9। लेकिन अगर हम कहें कि 5 का वर्गमूल क्या होगा, 17 का क्या होगा या 23 का क्या होगा, तो ये खतरनाक संख्याएं हैं। मीन्स ये उतना आसान नहीं है। इनका वर्गमूल सिर्फ भाग विधि से किया जा सकता है, गुणनखंड विधि से नहीं किया जा सकता। आइए हम इन्हीं पे बात करेंगे कैसे करते हैं। क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा और जितने भी साथी हमारे जुड़े हैं वो बीच में छोड़ के नहीं जाएंगे। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, जिससे कि आप घर बैठे फ्री पढ़ पाएँ। सबसे पहले आप ऐसे खींचेंगे, हम्म, हमें करना है 5 का, ठीक है। तो इसमें एक चीज़ ये डिसाइड होता है कि हम दशमलव के बाद कितने अंक तक निकालने वाले हैं। जैसे अगर हम 9 का वर्गमूल करें मेरे भाई, तो इसका वर्गमूल प्लस माइनस सिर्फ 3 होगा। लेकिन इसका अगर वर्गमूल करोगे तो क्या होगा पता है आपको? 5 के नीचे 4 होता है ना, 4 और फिर 5 होता है, उसके बाद 9 आता है, मतलब बाद में ही रहता है, कुल मिला के 6 7 8 9। इसका वर्गमूल 2 होता है, इसका 3 होता है। तो आपको पता है 5 का जो होगा 2 पॉइंट समथिंग होगा, 2 दशमलव कुछ होगा ना लगभग में। तो ये ऐसा नहीं कि 2.5 या 7 हो गया, ऐसे नहीं होगा, ये ऐसे होगा, ऐसे लप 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 जाएगा आगे तक। मतलब ये कि आप दशमलव के बाद 8 अंक तक भी निकाल सकते हो, 7 अंक तक निकाल सकते हो, मे बी पॉसिबल, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले डिसाइड होता है कि हम दशमलव के बाद कितने अंक तक निकालेंगे। तो हम इसका जो निकालेंगे वो दशमलव के बाद 3 अंक तक निकालेंगे, ठीक है। दशमलव के बाद 3 अंक तक निकालेंगे। तो अगर क्या करेंगे, आ, यहाँ पे लिख लीजिए, दशमलव के 3 अंक तक वर्गमूल। अगर 3 अंक तक निकालना है तो हम यहाँ पे ऐसे 5 लिखेंगे और दशमलव लगाएंगे और 3 जोड़ा बनाएंगे, ऐसे एक, एक जोड़ा, दो जोड़ा और ये 3 जोड़ा।
ठीक है, समझ में आया ना? ऐसे करेंगे। डन? कोई दिक्कत ना किसी को? नहीं? चलो बढ़िया है। आप कोई परेशानी नहीं ना? चले आगे बढ़ें। चलिए आइए जनाब, आइए देखिए। अब समझिए यहाँ पे मेन समझने वाली बात है। अब यहाँ पे हम अगर दो बार ले जाएंगे तो ऐसे लिखते हैं, मतलब यहाँ भी आप दो लिखोगे, ऊपर भी लिखोगे, इधर साइड में नीचे ऊपर भी लिखोगे। ध्यान दीजिए पहले तरीका, ऐसे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद साथी मेरे इनका दोनों का गुणा करते हैं, पहले दो दूना चार, यहाँ पे लिखते हैं लाके इनको आपस में घटाते हैं तो एक आएगा, ठीक, समझना। इनको जोड़ते हैं इधर, वो तो गुणा करके अंदर में लिखा गया, इनका दो रोल होता है, ठीक है। इनको जोड़ते हैं चार होता है, ऐसे बिल्कुल ना लिखना, ये गलत है। क्यों? यहाँ सटा के ना लिखना, इधर हमेशा एक जगह छोड़ के लिखना, एक गिनती लिखने लायक, ठीक है, जितना हो सके इधर जगह छोड़ के लिखना। अभी बताएंगे क्या है। पहला स्टेप डन। अब चार का भाग अगर वन में ले जाएंगे तो पता है कैसे जाएगा? वन बार ले जाने का मतलब ये है साथी मेरे कि अगर आप वन बार ले जा रहे हो तो ये इसका मतलब है, ये यानी वन वन जा वन, ये फोर्टी वन, ऐसे जाता है, ठीक है। इसके बगल भी लिखा जाएगा, नीचे भी ऐसे गुणा होगा। तो ये तरीका तो नहीं बनने वाला है, नहीं बैठेगा, मतलब वन बार नहीं जाएगा। तो क्या करेंगे, दशमलव के बाद जो जोड़वा बनाए थे किस दिन के लिए, आज के लिए तो उतार लिए, लेकिन दशमलव के बाद गए हो तो यहाँ दशमलव बढ़ा लो, ठीक है। अब अगर वन बार ले जाएंगे तो आपने देखा फोर्टी वन आएगा। अगर हम टू बार ले जाएं तो कितनी जाएगा, टू बार देखो, दो दूना चार, दो चौक आठ। लेकिन आप कहो कि अगर हम तीन बार ले जाते तो क्या बुराई थी, तीन बार ले जाते तो ये बनता तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, एक सौ उनतीस, सौ से ज़्यादा था, तीन बार नहीं जाएगा। इसका मतलब दो बार जाएगा तो ऊपर भी दो लिख दीजिए। इनको घटाइए कितना आएगा, सोलह। इनको जोड़िए दो दो चार, और इनको एफ ए चार लिख दीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत ना इसमें। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए इतना हो गया। अब क्या करेंगे, दशमलव के बाद एक अंक तक ले गए, पहला जोड़ा मैंने उतार लिया जीरो वाला, दूसरा का जोड़ा उतार लीजिए। अब कितनी बार जाएगा, आप देखो चार का भाग सोलह में कितनी बार जाएगा, चार बार। तो पहले आप चार बार ट्राई करिए। चार बार ट्राई करने का मतलब ये है साथी मेरे, इसके बगल में चार, यहाँ पे चार करिए, चार चौक सोलह, हाँ फिर एक, चार चौक सोलह एक सत्रह, हाँ फिर एक, चार चौक सोलह एक सत्रह, सही है। फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवनटीन और फोर फोर जा सिक्सटीन वन सेवनटीन ज़्यादा हो गया, तो फोर बार ये हजम नहीं हो रहा है। तो कितनी बार जाएगा फिर ये भैया, फोर बार नहीं जाएगा, फिर ये थ्री बार जाएगा। कितना बार, थ्री बार। बढ़िया, चल भैया, तो तीन बार तो पक्का जाएगा। तीन त्रिक का नौ, तीन चौक बारह, तीन चौक बारह एक तेरह, तीन बार गया।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना, क्योंकि चार बार ज़्यादा हो जा रहा था, तीन बार बैठ गया। इनको जोड़ लीजिए, तीन तीन छः और ये चार और ये चार, ठीक है। इधर जगह छोड़ के लिखना बता रहा हूँ। इनको घटाएंगे, दस में से नौ गया एक, नौ में से दो गया सात, पाँच में से तीन गया दो। घटाना तो आपको आता है, अब ये तो नहीं बताना पड़ेगा कैसे घटाएंगे, उधार लेंगे, पड़ोसिन से मांगेंगे, क्या करेंगे, ये तो तुमको सबको आता है। इसको मैं थोड़ा छोटा कर रहा हूँ, वीडियो क्वालिटी थोड़ा सा अच्छा करिएगा, क्लियर दिखेगा। चलिए अब जो बचा हुआ जोड़ा था ऊपर उसको भी उतार लेंगे। क्यों? क्योंकि ये भाग इसमें जाने वाला था नहीं वैसे भी वो। अब ये लगभग छः बार जाएगा क्या शायद। आप देखो चार का भाग सत्ताईस में कितनी बार जाएगा, चार छंग चौबीस ना, छः बार लगभग समथिंग। तो अब तो आप समझ ही गए हो, अगर छः बार ले जाएंगे तो भैया हो हम इसके बगल में ऐसे लिखेंगे छः, जानते हो ना। यहाँ ट्राई कर लेते हैं, चार चार छः पहले से था, एक छः ले गए एफ ए, तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, यानी छः छः छत्तीस का छः हासिल आया छः, और छः छः छत्तीस, छत्तीस छः, छत्तीस चार चालीस दो बयालीस, हासिल चार, और आगे फिर से देख लें, छः छः छत्तीस का छः हासिल तीन, और छः छः छत्तीस, एक मिनट भाई रुको, छत्तीस तीन उनतालीस कितना हो जाएगा, हासिल तीन, और छः चौक चौबीस तीन सत्ताईस, हासिल दो, और छः चौक चौबीस, चौबीस दो छब्बीस, चौबीस दो छब्बीस होता है ना, तो सही है, क्या दिक्कत है फिर, बढ़िया है। चलो अब ये सत्ताईस और छब्बीस सात सौ छियानवे आ रहा है, इसका मतलब ये सही बैठ गया। अब इनको चाहे जोड़ो घटाओ नीचे करो या ना करो, हमारा आंसर आ गया, क्योंकि ये छः बार गया, यानी इसका जो वर्गमूल आया वो आ गया साथी मेरे two point two three six. देखिए सबको समझ में आए, वरना इसको हम कर सकते थे दो मिनट के अंदर भी, कोई दिक्कत ना किसी को। अब समझ में आ गया ना, बढ़िया। तो ये था पाँच का वर्गमूल दशमलव के तीन अंक तक। आप चाहो तो अभी इसके आगे भी ये जाएगा, खत्म नहीं होने वाला ऐसे, ठीक है, अभी इसके आगे भी जाएगा ये, लेकिन हम नहीं करने वाले अब। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर इस तरह के आप और भी वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। देखते रहें PVRstudy Allahabad channel, इस तरह के वीडियो और live class डेली रात नौ बजे से। Thank you.